दोस्तों, हम लोग इंसान हैं और हम लोगों की बॉडी की सबसे खास बात यह है कि इसे हम लोग अपने हिसाब से मेंटेन कर सकते हैं। यानी कि हम लोग चाहे तो मोटे हो सकते हैं, चाहे तो पतले हो सकते हैं और चाहे तो अपनी हाइट को बढ़ा सकते हैं। दोस्तों, आज साइंस इतना ज़्यादा प्रोग्रेस कर रहा है कि हर एक चीज़ के लिए साइंटिफिक तरीके हैं। इसी प्रकार लंबाई को बढ़ाने के लिए कुछ वैज्ञानिक तरीके हैं। दोस्तों, हम लोगों की जो हाइट होती है वह मात्र 4 चीज़ों पर ही डिपेंड होती है। पहला जेनेटिक, दूसरा डाइट, तीसरा एक्सरसाइज और चौथा एज। तो दोस्तों, आज मैं आपको इसी के बारे में बताऊंगा और मैं आपको जितने भी टिप दूंगा ये सारे साइंटिफिक प्रूफ है और इस वीडियो को बहुत ज़्यादा रिसर्च के बाद बनाया गया है, इसीलिए वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। और लास्ट में मैं आपको एक बहुत ही गजब का टिप दूंगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Let's begin. आप लोगों में से 90% लोगों के मन में एक ही सवाल आता है कि हम लोगों की हाइट कितने उम्र तक बढ़ सकती है। तो दोस्तों, बहुत से लोगों का यह मानना है कि हम लोगों की हाइट 20 प्लस के बाद और नहीं बढ़ सकती है। हाँ, यह बात सही है, लेकिन पूरी तरह से सही नहीं है, क्योंकि हम लोगों का जो हाइट बढ़ने का जो डिपेंड होता है वह पूरी तरह से हमारे जीन पर डिपेंड होता है। यानी आपके पेरेंट्स की जो हाइट है उस पर डिपेंड करता है कि आपके पेरेंट्स की हाइट कैसी है। और यह जरूरी नहीं कि आपकी लंबाई आपके पेरेंट्स की लंबाई आपके पेरेंट्स की लंबाई के बराबर होगी। कभी कभी यह देखा गया है कि आपके पेरेंट्स की लंबाई कम होती है लेकिन आपकी लंबाई बहुत अधिक हो जाती है। पर कुछ कुछ मामलों में लोगों की हाइट कम रह जाती है, लेकिन यह बहुत कम लोगों के साथ ही होता है। पर इसमें सभी अच्छी बात यह है कि अगर आपकी हाइट कम है तो आप उसे कुछ तकनीक की मदद से बढ़ा सकते हो। तो आपको हाइट बढ़ाने के लिए करना यह है कि हम लोगों की बॉडी में बहुत सारे एक्यूप्रेशर पॉइंट होते हैं, लेकिन कुछ ऐसे पॉइंट होते हैं जिसे आप पुश करेंगे तो उसका प्रभाव हमारी बॉडी के अलग अलग हिस्सों पर पड़ता है। हाइट बढ़ाने के लिए आपकी बॉडी में 2 एक्यूप्रेशर पॉइंट है। पहला आपके हाथ के अंगूठे का जो आगे का जो भाग होता है और दूसरा आपके पैर के अंगूठे का आगे का जो एरिया होता है। वैज्ञानिकों का मानना है ये जो 2 पॉइंट होते हैं इनका डायरेक्ट संपर्क हमारी पीयूष ग्रंथि से होता है और जब हम लोग इन पॉइंटों को पुश करते हैं तो हमारी पीयूष ग्रंथि जो होती है वह सक्रिय हो जाती है, हमारी वो बहुत अधिक प्रभावित होती है। इसकी वजह से HGH यानी कि ह्यूमन ग्रोथ हार्मोन्स बहुत अधिक मात्रा में रिलीज होता है और यह वही हार्मोन है जो कि हमारी बॉडी को बढ़ाता है। तो अब टिप्स नंबर 2 की बात करते हैं। तो दोस्तों, आप लोग यह भली भांति जानते होंगे कि हम लोगों की बॉडी के लिए सोना कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, यानी कि स्लीप कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। लेकिन क्या आपको पता है, अगर आपको अपनी हाइट बहुत ज़्यादा बढ़ाना है तो आपको रोजाना 8 घंटे जरूर सोना चाहिए, क्योंकि HGH यानी कि ह्यूमन ग्रोथ हार्मोन्स जो होता है वो सोते समय सबसे ज़्यादा रिलीज होता है, यानी कि वो जितना ज़्यादा बढ़ेगा आपकी हाइट भी उतनी ज़्यादा ही बढ़ेगी। तो अब टिप्स नंबर 3 की बात करते हैं। तो दोस्तों, टिप्स नंबर 3 है डाइट, यानी कि आपका खान पान। हाँ दोस्तों, यदि आपका खान पान सही होगा तब आपकी हाइट को बढ़ने से कोई भी नहीं रोक सकता। आप लोग यह तो जानते ही होंगे कि प्रोटीन से हम लोगों के बॉडी के जितने भी मसल्स होते हैं और जितने भी टिश्यूज होते हैं वो बनते हैं। इसीलिए हाइट बढ़ाने के लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रोटीन को माना गया है। इसीलिए आपको डाइट में प्रोटीन को लेना बहुत ही ज़्यादा जरूरी है। अगर आप मांसाहारी है तब तो आपको बहुत ही ज़्यादा प्रोटीन के सोर्स मिल जाते हैं। आप मीट एवं मछली इस तरह से बहुत कुछ खा सकते हैं। लेकिन अगर आप एक शाकाहारी व्यक्ति है तो आपके लिए दूध और सोयाबीन से अच्छा कुछ भी नहीं हो सकता है। सोयाबीन में सबसे अधिक प्रोटीन पाया जाता है और यह एक ऐसी चीज़ है जो कि हर एक गली की दुकान में आपको मिल जाएगी और यह बहुत अधिक सस्ती भी होती है। इसीलिए अगर आप अपनी हाइट को बढ़ाना चाहते हैं तो इन चीज़ों का सेवन करना आज से ही शुरू कर दे। तो अब टिप्स नंबर 4 के बारे में बात करते हैं। तो दोस्तों टिप्स नंबर 4 है एक्सरसाइज। आप में से सभी को पता होगा कि एक्सरसाइज करने से हमारी हाइट बढ़ती है, लेकिन सही मायने में किसी को यह नहीं पता है कि कौन सी एक्सरसाइज करने से हमारी जो हाइट होती है वो सबसे स्पीड से बढ़ती है। तो दोस्तों मैं आपको कुछ खास ऐसी एक्सरसाइज के बारे में बताता हूँ जिसे अगर आप लगातार एक मंथ कर लेते हैं तो आपको तेज़ी से उसका इफेक्ट मिलना शुरू हो जाएगा। सबसे पहली एक्सरसाइज है कोबरा स्ट्रेच। इसके लिए सबसे पहले पेट के बल लेट जाए, अपनी दोनों हथेलियों को जांघों के पास रखे, फिर अपने दोनों हाथों को कंधे के बराबर लाए एवं अपनी बॉडी का वजन अपनी हथेलियों पर डालते हुए सिर को उठाए, अपने सिर को पीछे की ओर खींचते हुए छाती को आगे की तरफ निकाले। इस पोजीशन में कुछ टाइम तक रहे, फिर पहले वाली अवस्था में आ जाए। दूसरी एक्सरसाइज है जंपिंग जैक, अर्थात आप जितना हो सके उतना जंप करो। जंपिंग जैक से हमारे शरीर के बोन्स पार्ट खुलते हैं वह इससे हमारे शरीर में ह्यूमन ग्रोथ हार्मोन्स अत्यधिक मात्रा में रिलीज होता है। तीसरी एक्सरसाइज है बर्ड ब्रिज। इस एक्सरसाइज में इस प्रकार से लेटकर अपने पेट को ऊपर उठाकर नीचे करके करना है। चौथी exercise standing break stretch exercise. इस एक्सरसाइज में आपको सीधे खड़े होकर आगे को ऊपर करके इस तरह से एक तरफ व फिर दूसरी तरफ झुकना है। अगली एक्सरसाइज हैंगिंग बार। हाइट बढ़ाने के लिए हैंगिंग बार एक बेस्ट एक्सरसाइज मानी जाती है। इससे आपके पूरे शरीर का खिंचाव होता है वह शरीर में अत्यधिक मात्रा में ग्रोथ हार्मोन्स रिलीज होते हैं। तो दोस्तों आपको इन खास एक्सरसाइज को रेगुलर रोज 30 मिनट जरूर करना है। आप इन एक्सरसाइज को मात्र 30 दिन करेंगे, उसके बाद आपको खुद इसका इफेक्ट देखने को मिल जाएगा। अब सबसे आखिरी टिप्स के बारे में बात करते हैं और यह सबसे ज़्यादातर इफेक्टिव टिप्स है। आपको अपनी हाइट बढ़ाना है तो आपको अपने चलने और बैठने की स्टाइल को चेंज करना पड़ेगा। चलने का जो सबसे अच्छा तरीका है वो अपने स्पाइनल कॉर्ड को सीधा करके चलना, यानी कि आपकी जो रीढ़ की हड्डी है उसे सीधा करके चलना है। आपकी रीढ़ की हड्डी सीधी होना आपके हाइट पर बहुत ही ज़्यादा डिपेंड करता है। और बैठते समय भी लोग यही गलती करते हैं कि वे आगे की ओर झुककर बैठते हैं। इसकी वजह से उनका जो स्पाइनल कॉर्ड होता है वो और भी ज़्यादा टेढ़ा हो जाता है। इससे हाइट बढ़ने के बजाय रुक जाती है। इसीलिए आप लोग जब भी बैठे तो आप स्पाइनल कॉर्ड को सीधा करके ही बैठे। तो दोस्तों मैंने आपको जितने भी टिप्स अभी बताए, इन टिप्स की मदद से लाखों लोगों ने अपनी हाइट को बढ़ाया है। और अगर आप भी इसे रेगुलर फॉलो करते हैं तो आप भी अपनी हाइट को बहुत अधिक बढ़ा सकते हो। तो आपको यह वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताना। वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों में शेयर जरूर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलना।
दोस्तों, जिन लोगों की लंबाई अर्थात हाइट बढ़ना बिल्कुल रुक गई है तो यह आयुर्वेदिक दवा उनकी लंबाई गारंटेड बढ़ाएगी। डिटेल वीडियो के लिए इस व्हाट्सएप नंबर पर संपर्क करें। डिस्क्रिप्शन में भी इसकी डिटेल वीडियो की लिंक आपको मिल जाएगी और आप इसे यहाँ एंड स्क्रीन में भी देख सकते हैं। और दोस्तों, इस आयुर्वेदिक मेडिसिन के ऑर्डर के लिए आप अपना नाम, पता व पिन कोड सेंड करें।